तो हेलो साथियों नमस्कार स्वागत थे आपका अपने चैनल सक्सेज जंक्सन एक कदम सफलता की ओर में मेरा नाम है अतुल सुकला और हम लेकर क्या आगए हैं आपके लिए दिल्ली पुलिस कॉंस्टेबल दो हजार तेई से सोला नौंबर थर्ड सिप्ट का एकजाम इनलेस जिसमें आज हम आपको GKGS और Current Affair के प्रस्णों के बारे में बताएंगे उसके बद कम्पीटर में कौन से टॉपिक से प्रस्ण आ रहा है फिर रीजनिंग में क्या प्रस्ण पूछा गया है मैथ में कहां से प्रस्ण आ रहा है इन सब के बारे में जानकारी आपको हम देने Basketball Federation के स्थापना कब हुई थी तो 1950 में Indian Basketball Federation के स्थापना हुई थी देखिए Basketball Federation of India जिसे हम BFI कहते हैं भारत में Basketball का सासी निका है इसकी स्थापना 1950 में हुई थी और यहां FIBA, Asia और भारती ओलम्पिक संग से संब्ध यानि की FIBA और Asia से संब्धित है इसका जो है एक संग मे यह भी रहता है इनके संग में ठीक है तो भारती ओलम्पिक में यह एड है ठीक है आगे बढ़ते हैं अगला प्रस देखते हैं यामनी कृष्ण मूर्ती को किन दो निर्तियों में पद्म विभूशन मिल चुका है तो भरत नात्यम और कुछी पूरी इन दो निर्तियों में यामनी कृष्ण मूर्ती को पद्म विभूशन मिल चुका है हमने आपको पहले भी कहा था कि यामनी कृष्ण मूर्ती से लगा था प्रस्ण पूछे जा रहे हैं कल भी एक प्रस्ण पूछा गया था ठीक है आज वह प्रस्ण रिपीट होकर किया है हालांकि आज यह पूच आपको निर्तक जो बहुत फेमस फेमस नियृटक है उनको पढ़कर के जाना है अगे बढ़ते हैं अगला प्रस्ण है यह पना पहरुन एट मायवे subscribe तो अब इसके बाद में आपको BBS लक्षमर की जो आत्मकता है 281, इसके बाद में सौर्प गंगुली की जो आत्मकता है, सुरेस रहना की जो आत्मकता है, इन आत्मकताओं को पढ़कर के जाना है, बस इतना पढ़कर जाना है, इन लोगों ने कौन-कौन सी आत्मकता लिखी ह क्योंकि यहां से लगातार प्रशन बन रहे हैं आगे बढ़ते हैं अगला प्रशन देखिए इस्थाई ब्योस्ता का जनक किसे कहा जाता है तो Lord Carnivalis को इस्थाई ब्योस्ता का जनक कहा जाता है इस्ताई बंदोबस्त इसी को हम इस्तमरारी बंदोबस्त कहते हैं इस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के जमीदारों के बीचे करवसूलने से संबंधित एक इस्ताई ब्योस्ता है ठीक है जिसे बंगाल में लाड कारणवालिस की दौरा 22 मार्च 1793 को लागू किया है ये डेट भी कभी कभी पूछ लिया आती है कि स्थाई बंदोबस्त ब्योस्ता कब लागू की गई थी तो 22 मार्च 1793 को भारत में लॉड कारणवालिस की दौरा या ब्योस्ता लागू की गई थी सारे के सारे प्रस्ण रियर और ऑथेंटिक प्रस्ण है इसलिए वीडियो को लाइक जरू कर देना पहली हरित करांथी कभा आई थी तो 1968 में पहली हरित करांथी आई थी देखिए हरित करांती 1968 में शुरू हुई पहले साल में 13 करोड हेक्टियर जमीन में से 24 लाख हेक्टियर जमीन में जादा उपर देने वाले बीजों का इस्तमाल किया गया था ठीक है इस प्रयोग के सफल नतीजों को देखते हुए 1971 तक 1.5 करोड हेक्टियर में ऐसी खेति की गे थी ठीक है तो पहली जो है हरित करांती कब आई थी 1968 में आई थी देखिए अगर आप लोग एक्जाम एनलसिस देखना चाहते हैं तो कम समय वाला ही एक्जाम एनलसिस देखिए क्यों कि अभी यहाँ पर पैटर्न बे बिल्कुल भी चेंज देखने को नहीं मिला है दिल्ली पुलिस के तो आपको एक आईडिया लगता रहेगा और आपका समय भी बसता रहेगा ठीक है तो दस से बारा मिनट के अंदर हो आपको सारा एक्जाम एनलसिस करा देंगे सब आपको समझ में आ जागए कहा कहा से कितने कितने प्रशन आ रहे हैं तो बस इसी की तैयारी कीजिए फाल्तू में एक डिड़ घंट अपना बरबाद मत कीजिए कहीं भी लंबा लंबा एक्जाम एनलसिस आपको नहीं देखना है ISL की स्थापना कब हुई थी तो 2013 में इंडियन सुपर लीग ISL की स्थापना हुई थी चलिए देख लेते हैं कौन-कौन इसमें खेलता है कितनी टीमें खेलती है आगे प्रशन पूछा जा सकता है तो लीग में पूरे भारत से 11 टीमें खेलती है तो 11 टीमें इस लीग में हिस्सा लेती है या अगर्ष्ट से मई के बीच में खेली जाती है और फाइनल्स में सरंकला का विजेता घोसित किया जाता है इसका गठन 2013 में भारत में फुटबॉल को प्रोसाइद करने वा भारती फुटबॉल को अंतराष्टी स्थर पर लाने के लिए किया गया था तो आपको याद रखना है ISL जो है वो ISL जो है फुटबॉल से समन्दित है इंडियन सुपर लिग जो है फुटबॉल से समन्दित है इसका गठन 2013 में किया गया था आगे बढ़ते हैं अगला पस्तन है WPL बूमेन प्रीमियर लिग जैसे आपका IPL होता है वैसे बूमेन प्रीमियर लिग की सबसे महंगी खिलाडी कौन रही है तो इसमर्ती मंधाना जो है वो बूमेन प्रीमियर लिग की सबसे महंगी खिलाडी रही है देखिए तो इस मर्दी मंधाना सबसे महंगी खिलाडी जो है विकी है डबलू पील ओक्सर में खर्च हुए 69.5 कर रुपए में 87 प्लेयर भिकी है ठीक है बाकी पूरी जानकारी यहां पढ़ दी गई है जो आपको पढ़ करके देख ले रहा है 30 विदेशी खिलाडी इसमें सामिल हुए थे यह जरूर ध्यान रखना 30 विदेशी खिलाडी और 87 खिलाडी को फ्रेंचाजी टीमों ने खरीज़ा था ठीक है और इसमें 30 विदेशी खिलाडी थे सबसे महंगी खिलाडी इस मर्दी मंधाना रही है चलिए आगे बढ़ते हैं यमुना नदी का उद्गम कहां से होता है तो उत्तरा खंड में स्तित है यमुना नदी का उद्गम जिससे हमें यमुनोत्री कहते हैं गंगा का गंगोत्री से होता है और यमुना का यमुनोत्री से होता है यमुना जो है भारत की एक नदी है या गंगा नदी की सबसे तो प्रियागराज में गंगा और यमुना का संगम होता है और यमुना जो है वो गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी है ये भी आपको याद रखना है आगे बढ़ते हैं अगला पर्षट देखते हैं अगला प्रस्त है राम नौमी कौन से मास में मना जाती है इससे पहले दसहरा के बारे में पूछा गया था कि दसहरा कौन से मास में मना जाता है अब राम नौमी के बारे में पूछा गया तो चैतर मास में राम नौमी को मना जाता है देखे राम नौमी का तेवहर चैतर मास के सुकल पच्च की नौमी को मनायाता है जो अप्रेल मई में आता है हिंदू धर्म सास्त्रों के अनुसार इस दिन मर्यादा पुरसुत्तम भगवान सीराम जी का जन्म हुआता ठीक है तो यह राम नौमी यहाँ पर आपसे ना केवल अब पहले यह पूछते थे कि कौन सा तेवहर कहां पर मनायाता है अब उसकी डेट पूछ लेते हैं कि कौन सा तेवहर किस माह में मनायाता तो थोड़ा सा आपको डीटियल में पढ़ करके जाना है ठीक है चलिए आगे बढ़ लेते हैं भारत की सबसे बड़ी नहर कौन सी है ये डारेक्ट कुछन आज पूछ लिया है तो सबसे बड़ी नहर भारत की कौन सी है इंद्रा गांधी नहर जो है वो भारत की सबसे बड़ी नहर है देखिए इंद्रा गांधी नहर की बात करते हैं तो यह नहर भारत की सबसे लंबी नह और विस्जब की सबसे बड़ी सिचाईटी पर्योजनावाली नहर कौन सी है, तो वो भी। आपकी इंद्रा- गांधी नहर है। चलिए। means computer की ओर चलते हैं, computer में आपका MS Excel 365 से 5-6 प्रशन लगातार पूछे जा रहे हैं, तो इसको अच्छे से पढ़कर जाईए, MS Excel और अगर आपने MS World पढ़ लिया, तो 6-7 प्रशन आपको यहीं से मिल जाएंगे, 10 में से 6-7 प्रशन आपको इन दो टोपिक से ही मिल जाएंगे, उ मैत की बात कर लेते हैं, तो मैत में कुछ टॉपिक देख लीजिए, profit and loss से एक प्रशन पूछा है, LCM, SCF से दो प्रशन पूछे जा रहे हैं, number system का फिर से कोई प्रशन नहीं आया, SI का एक प्रशन, CI का भी एक प्रशन पूछा, अब किस तवाली SI, CI आने लगी है, और एक थोड़ा सा changement दिखा, इस shift में physics की numerical भी आप से पूछे जा रहे हैं, बाकी दो प्रशन आपके discount के हैं, time and work का एक प्रशन, mensuration की दो प्रशन, दो प्रशन आपकी percentage से भी पूछे गए हैं, तो आपका math advanced कम पूछ रहा है, जड़ा तर जो है वो आपका arithmetic पर ही focus कर रहे हैं, चलिए, reasoning की बात करें, तो तीन सिर्फ चार प्रशन आपके dice के पूछे जा रहे हैं, जिसमें open dice वाला जो होता है, वो भी पूछे जा रहा है, और जो बिलकुल normal dice होता है, वो भी आपका पूछा जा रहा है, तो लगभग 4 प्रशन आपके dice यानि की पासा से पूछे जा र परिवर्तन यहाँ पर देखने को नहीं मिला है, अगर कोई जरासा भी पढ़कर गया है, तो 25 में से 25 नंबर की आप reasoning कर सकते हैं, अगर आपने nonverbal अच्छे से तयारी कर ली है, तो बिलकुल आप 25 में से 25 अच्छे से तयारी कर सकते हैं, आकरतियों वाले प्रशनों को अच जरो दबा लीजिएगा, यह हमारा टेलिग्राम ग्रूप है, इसको जॉइन कर लीजिएगा, यहाँ पर आपको जो नोट्स पगरा हैं, वो हम आपको फ्री में प्रोवाइड कराते हैं, जैसे राके सियादा उसर के क्लास नोट्स आपको यहाँ पर फ्री में मिल जाएंग अभी हम आपको तीनो सिप्ट का एकजाम एनलसिस कराएंगे, और आज भी सुबह से लेकर के जितरी भी सिप्ट हुई हैं, तीनो सिप्टों का एकजाम एनलसिस हमने आज करवाया है, तो तीनो सिप्टों का आपको एकजाम एनलसिस देख लेना है, और कम समय में इसी तरह स हम आपका सारा exam analysis करवाने वाले हैं आपके exam के आकरी दिन तक तो लगे रहिएगा इसके बार में SSC GD का भी हम exam analysis आपका करवाने वाले हैं ठीक है तो मिलते हैं कल सुभा के exam analysis में तब तक के लिए नमस्कार धन्यवाद